Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. तो आज की वीडियो थोड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है अगर आप सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हो आरआरबी के एग्जाम्स के लिए। बिकॉज देखो, जो भी थोड़े से एक्सपीरियंस स्टूडेंट होते हैं उनको अच्छे से पता है कि सिर्फ प्री करके हम कुछ नहीं कर सकते, एंड अगर मेंस भी करना है तो आफ्टर प्री एग्जाम्स मेंस करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उस टाइम में सिर्फ आप रिवीजन कर सकते हो, क्योंकि उसी टाइम जब आपका मेंस होगा, किसी अदर एग्जाम का प्री होगा, तो, तो उस टाइम आप सोच सकते हो कि इन सब चीज़ों को मैनेज करना कितना मुश्किल रहेगा। तो अगर अभी इस टाइम में आप अपने कंप्लीट डे के सिर्फ तीन घंटे भी मेंस को देते हो तो आप काफ़ी अच्छा कर पाओगे। सो मेंस में मेन रीज़न जो रहता है कि लोग क्लियर नहीं कर पाते, वो यही रहता है कि उनको टाइम मैनेजमेंट ही समझ में नहीं आती कि इस टाइम को हम कैसे मैनेज करें, कैसे एग्जाम में कौन से सेक्शन को कितना टाइम देता है, क्योंकि ना तो उन्होंने पहले इतने ज़्यादा मॉक दिए होते हैं और ना ही उन्होंने अपना टाइम डिसाइड किया होता है कि जिसके अकॉर्डिंग वो मेन्स में सारी चीज़ों को फॉलो कर पाए। तो ये जो कंप्लीट वीडियो रहने वाला है वो इसी के रिगार्डिंग रहेगा। तो ये वाला मेंस का मॉक जो है ये मैंने दिया था कई दिन पहले, मैंने ये दिया था जब मैंने खुद टाइम अपना सेक्शन वाइज डिसाइड नहीं कर रखा था। एंड गाइज, अगर अभी आप भी टेस्ट बुक पे मॉक देना चाहते हो तो अभी जो ईयरली पास प्रो है वो आपको फोर नाइन्टी टू रुपीज़ में मिल रहा है, and you can avail this price after applying my code DA10, और you can go through the link given in description box और कमेंट सेक्शन। एंड गाइज, आज रात से ही प्राइस जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, एंड ये सेम जो पास प्रो आपको फोर नाइन्टी टू रुपीज़ में मिल रहा है ये आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा। तो आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा प्राइस आपको पे करना पड़ेगा। इसलिए अगर आपको नीड है, आपको चाहिए कि हम मॉक टेस्ट दे पाएँ, एक बार आप ये चेक कर लेना। तो मेंस में हमें टोटल कंसोलिडेटेड टाइम मिलता है जिसको हमें अपने अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट करना रहता है। तो मेन प्रॉब्लम यही रहती है कि उस टाइम को किस तरह से हम डिवाइड करें ताकि हमारी सेक्शनल भी क्लियर हो एंड हम अच्छा स्कोर भी कर पाएँ। तो जो टाइम मैंने अपने लिए डिसाइड किया है वो मैं आपको बता देती हूँ, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग भी अपना प्रिपेयर कर सकते हो। बट जो मैंने टाइम रखा है वो एक स्टैंडर्ड टाइम को ध्यान में रख के डिसाइड किया है, जिससे कि किसी भी सेक्शन में लॉस ना हो। एंड सीक्वेंस क्या रहेगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो जिस तरह से मैंने लिखा है यही सेम सीक्वेंस मैं फॉलो करने वाली हूँ। अभी मॉक में भी मैं यही फॉलो करूँगी एंड then रियल एग्जाम में भी मेरा यही रहेगा। तो सबसे पहले रीजनिंग, जिसको 35 मिनट का टाइम देना है, and then quant same 35 minute का टाइम देना है। रीजनिंग से स्टार्ट इसलिए करना है क्योंकि मुझे ये लगता है कि मेरे लिए ये स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ है मेरी रीजनिंग में, तो यहाँ से मुझे कॉन्फिडेंस आ जाएगा क्योंकि अगर मैं रीजनिंग को पहले अटेम्प्ट करती हूँ। सेम अगर आपको ये लगता है कि आपका कोई और सेक्शन जो है जिसमें आपकी स्ट्रेंथ है तो आप उससे स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जब आप मतलब जिस भी फर्स्ट सेक्शन से स्टार्ट करते हो वो आपका वही सेक्शन रहे जो आपका मॉक में या फिर घर पे प्रैक्टिस करते टाइम स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट रहा हो। क्योंकि ये चीज़ होती है कि फर्स्ट सेक्शन में अगर आपका थोड़ा भी ख़राब हो जाता है तो ये चीज़ आपके माइंडसेट को अफेक्ट करती है जब आप आगे के सेक्शन पे जाते हो। तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि उस एक सेक्शन की वजह से आपका पेपर ख़राब हो जाता है, तो ये चीज़ आपको सोच के चलनी है। Then GA and computer दोनों को टेन मिनट पर सेक्शन देना है, क्योंकि इसमें सोचने पे इतना टाइम लगाना ही नहीं है। जस्ट हमें ये होता है कि क्वेश्चन पढ़ा, अगर हमने पढ़ रखा है तो हम आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं पढ़ रखा तो क्या ही उस पर सोचने से कुछ नहीं होने वाला। और यहाँ तो बिल्कुल भी जैसे आई बी पी एस वगैरह के एग्ज़ाम होते हैं ना, वहाँ तो इसका जी ए और जी ए का सॉरी जी ए का कंप्लीट टाइम हमारे पास होता है तीस मिनट का, पैंतीस मिनट का, तो वहाँ तो हम सोच भी सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जब हम खुद डिसाइड कर रहे हैं, हमें ये है कि हम वो टाइम कहीं और किसी सेक्शन में दे सकते हैं और मार्क्स गेन कर सकते हैं, तो यहाँ तो सोचने का बिल्कुल सवाल ही नहीं उठता। तो ये चीज़ मैंने इसलिए दस दस मिनट रखी है। फिर इंग्लिश है, इसको ट्वेंटी फाइव मिनट का टाइम दिया है एंड फाइव मिनट मैंने रिजर्व रखी है मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चंस के लिए। तो इसमें आपकी मर्जी है कि आपको जिस भी सेक्शन में ये लगे कि श्योरली मैं यहाँ से मार्क्स गेन कर सकता हूँ, तो आपको वहाँ पे ये पाँच मिनट इन्वेस्ट करने हैं। अगर आपको लगे कि जी एंड कंप्यूटर में भी कोई क्वेश्चन ऐसा था तो जो थोड़ा बहुत फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मुझे लग रहा था, वहाँ भी आप ये टाइम दे सकते हो। तो अभी इसी टाइम की प्रैक्टिस मैं मॉक में करूँगी ताकि एक हैबिट बन जाए। एंड आपसे भी यही कहूँगी कि आप भी अपना टाइम डिसाइड करो एंड देन उसके अकॉर्डिंग मॉक में प्रैक्टिस करो। So okay guys, I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। So okay, take care, bye.